So let us do question number eight. Question number eight कह रहा है कि if a plane mirror moves the distance x towards the object then the distance moved by the images. अगर ऑब्जेक्ट है एक ओ, ये इस प्लेन मिरर के सामने रखा हुआ है, ठीक है, और प्लेन मिरर और ऑब्जेक्ट के बीच की डिस्टेंस है वाई, तो अगर आप इस प्लेन मिरर को एक्स डिस्टेंस से शिफ्ट कर देते हो, मतलब यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर देते हो, तो इसकी इमेज कितना शिफ्ट होती है। तो इमेज पहले यहाँ पे थी, अब आगे बढ़ जाती है कुछ, तो कितना शिफ्ट होती है, तो ये अपन को निकालना है, यानी कि डी निकालना है। तो देखो हमेशा प्लेन मिरर और प्लेन मिरर में, अ, जो ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच का डिस्टेंस होता है वो हमेशा सेम रहने वाला है। तो अब मेरे को ये पता लग गया कि हमने जो हमारा प्लेन मिरर है उसको हमने एक्स अमाउंट से इस डायरेक्शन में शिफ्ट कर दिया, ठीक है। तो पहले ऑब्जेक्ट रखा हुआ था वाई डिस्टेंस पे, तो इमेज भी बन रही थी वाई डिस्टेंस पे, ये हमारी फर्स्ट इमेज बन जाएगी। अब हमने क्या करा, अब हमने जब मिरर को इस डायरेक्शन में शिफ्ट कर दिया तो हमारा ऑब्जेक्ट कितना दूर है, अब अब हमारा ऑब्जेक्ट इतना दूर है, ये कितना डिस्टेंस हो जाएगा, ये एक्स हो जाएगा प्लस ये वाई हो जाएगा, तो एक्स प्लस वाई डिस्टेंस हो गई। तो यहाँ से इमेज भी एक्स प्लस वाई पीछे बनेगी, तो इमेज भी यहाँ पे हमारी दूसरी इमेज एक्स प्लस वाई पे बन रही है, ठीक है। अब मुझे ये पता लगाना है कि, अ, जो इमेज है वो कितना शिफ्ट हुई है, ये डी अमाउंट से शिफ्ट हुई है, अ, ये डी अमाउंट से हमारी इमेज शिफ्ट हुई है, ठीक है। तो अब ये डी निकालना है मेरे को, डी कैसे निकालूंगा मैं, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस एक्स है और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस है एक्स प्लस वाई। तो मिरर की ओरिजिनल पोजीशन से टोटल डिस्टेंस कितना है, ये वाला, ये वाला टोटल डिस्टेंस है x plus x plus y, ठीक है ना। और उस, उसमें से मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, उसमें से मुझे इसकी वैल्यू चाहिए। तो मुझे यहाँ से क्या डिलीट करना पड़ेगा, मुझे यहाँ से अगर मैं ये वाला पार्ट डिलीट कर दूँ, ये वाला पार्ट डिलीट कर दूँ, मतलब x और x प्लस वाई में से अगर मैं ये वाला पार्ट डिलीट कर दूँ तो मुझे ये d मिल जाएगा, ये d मिल जाएगा। तो x plus x plus y में से अगर मैं y हटा दूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, d, जो कि होगा टू एक्स। यानी कि अगर आपने मिरर को x अमाउंट से शिफ्ट किया है ना, तो उसकी जो इमेज है वो टू एक्स अमाउंट से इसी डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, यानी कि इमेज यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगी। जब मिरर एक्स, अ, एक्स अमाउंट से शिफ्ट हुआ तो इमेज उसकी टू एक्स अमाउंट से शिफ्ट हुई है। Thank you.